हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद, स्वागत आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। दोस्तों haryana police constable की नई भर्ती अभी चर्चाओं में है और दोस्तों एक बदलाव हमने पहले देखा कि पहले इसमें पीएसटी होगा, फिर आपका रिटन एग्जाम होगा, फिर आपका पीएमटी होगा। लेकिन दोस्तों एक और बड़ा बदलाव यहाँ पे किया गया है, अब जो लिखित परीक्षा है वो सबसे आखिरी में करवाई जाएगी। जी हाँ दोस्तों, और जो बच्चे यहाँ पे ओवरेज होने वाले हैं या जिनकी उम्र हो चुकी है तो उनके लिए भी इस बार खुशखबरी देखने को मिल सकती है, उम्र में भी आपको छूट मिल सकती है। तो उम्र में छूट मिलेगी तो कौन-कौन बच्चा इस फॉर्म को भर पाएगा वो भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को ध्यान से पूरा देखिए। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और किसी प्रकार की latest news update, result, notification को पाने के लिए हमारे Telegram channel को ज्वाइन करें जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आइए दोस्तों सीधा चलते हैं जो नोटिस आया उसकी तरफ से। तो ये दोस्तों हरियाणा पुलिस भर्ती प्रक्रिया में पहले पीएसटी, फिर पीएमटी और आखिरी में लिखित परीक्षा होगी। ठीक है दोस्तों, हरियाणा पुलिस भर्ती नियम संशोधन मामला, मंत्रिमंडल से मिली संशोधित नियमों की मंजूरी। ठीक है, HSC की राय जुदा, ठीक है, वो अलग तरीके से भर्ती को चाहता है तो वो भी हम डिस्कस करेंगे। यहां पे देखिए अगले सप्ताह संशोधित नियम अधिसूचित होने की उम्मीद है, उसके बाद डीजीपी भेजेंगे भर्ती का आग्रह पत्र। ठीक है, कितने पद हैं जी? 5000 मेल कांस्टेबल के हैं, 1000 फीमेल कांस्टेबल के हैं। यहां पे क्वालिफिकेशन जो है दोस्तों आपका 12वीं पास होना जरूरी है। ठीक है, अच्छा जी, यहां पे देखिए दोस्तों सीईटी पास उम्मीदवारों की मांग है कि सभी को मिले मौका और उम्र में मिले छूट दोस्तों। ठीक है, तो यहां पे ये भी यहां पे संभावना है पूरी पूरी, आप ये मान के चले कि एज में रिलैक्सेशन आपको मिलना तय है, क्योंकि भर्ती सीईटी के तहत हो रही है तो सीईटी में तो बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होंगे जिन्होंने भाई सीईटी ऑलरेडी 3-4 साल हो चुके हैं, अब तक एक भी सीईटी कंप्लीट नहीं हुआ है, तो यहाँ पे पूरी संभावना है कि आज मतलब आपको एज में रिलैक्सेशन मिलेगा दोस्तों। ठीक है, अब किस प्रकार से होगा, जो आपका चयन प्रक्रिया है वो कैसे रहेगी, तो वो भी हम यहाँ पे देख लेते हैं थोड़ा सा। तो यहाँ पे पहले आपका पीएसटी होगा, दो फीसदी वेटेज, ठीक है, यानी ये 5/5/2022 की जो अधिसूचना है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे लिया जाएगा। ठीक है, इसमें क्या होगा, 2.5 किलोमीटर की रनिंग होगी 12 मिनट में। अगर कोई उम्मीदवार 11:30 में पूरी तय करता है तो एक अंक मिलेगा, यानी यहाँ पे अब फिजिकल के भी नंबर रहेंगे। ठीक है, फिजिकल के भी यहाँ पे नंबर रहेंगे। ठीक है, एक महिला अगर 6 मिनट में पूरी करती है तो 5:40 में, यानी इसमें फिजिकल के नंबर हैं। उसके बाद पीएमटी होगा, 2.5% का वेटेज रहेगा। ठीक है, 170 सेंटीमीटर यहाँ पे नॉर्मल हाइट रहेगी। ठीक है, अच्छा 182 सेंटीमीटर तक होगी तो एक अतिरिक्त, यानी यहाँ पे 175 से ऊपर अगर आपकी हाइट रहेगी तो एक नंबर आपको एक्स्ट्रा मिल जाएगा। और अगर आपकी हाइट 182 सेंटीमीटर से भी ज्यादा रहेगी तो 2.5 नंबर आपको एक्स्ट्रा मिल जाएंगे। यानी अब हाइट के भी नंबर होंगे, रनिंग के भी नंबर होंगे।
और सबसे आखिरी में आपका होगा दोस्तों रिटन एग्जामिनेशन, जो कि 90 नंबरों का होगा। 90 सवाल होंगे, 90 मिनट का पेपर होगा, ठीक है। और 0.25 का एक नंबर यहाँ पे काट लिया जाएगा, नेगेटिव मार्किंग भी यहाँ पे होगी दोस्तों, ठीक है। अच्छा जी, दस्तावेजों की जांच जो है वो उसके बाद होगी। तो अब जो भर्ती प्रक्रिया है वो आपका पहले क्या होगा, रनिंग होगी, उसके बाद PST physical standard test, height chest weight, उसमें भी हाइट के नंबर है, चेस्ट के भी यहाँ पे नंबर है दोस्तों, ठीक है। चेस्ट के भी नंबर है यहाँ पे दिया हुआ है कि अगर आपकी चेस्ट तिरासी सेंटीमीटर से कम या चार सेंटीमीटर फैलाव के साथ होना चाहिए, ठीक है, तो ये यहाँ पे दिया हुआ है। तो दो नंबर का आपका पीएसटी होगा, दो नंबर का आपका, ढाई नंबर का आपका पीएमटी होगा, ठीक है। उसके बाद नब्बे नंबर का आपका ये पेपर होगा और उसके बाद पांच नंबर आपको मिलेंगे सोशियो इकोनॉमिक्स के आधार पे, ढाई ढाई नंबर के जो अलग अलग अंक हैं, अधिकतम जो आपकी क्वालिफिकेशन है, और दोस्तों ढाई नंबर आपका रहेगा सोशियो इकोनॉमिक्स के। तो कुल मिला के सौ नंबर में आधार पे आपकी मेरिट तैयार होगी, ठीक है। अब बात करते हैं कि जो बच्चे यहाँ पे एज की अगर मैं बात करूं तो जो नॉर्मल एज होती है haryana police में जनरल कैटेगरी के लिए, जनरल और ईडब्ल्यूएस दोनों के लिए ही सेम रहती है, अट्ठारह से पच्चीस साल होती है। और एससी की बात करें तो यहाँ पे अट्ठारह से दोस्तों पांच साल की छूट मिल जाती है। वहीं ओबीसी की अगर मैं बात करूं, बीसीए बीसीबीए की बात है तो अट्ठारह से अट्ठाईस साल होती है। लेकिन अगर दोस्तों यहाँ पे कम से कम तीन साल की अगर छूट मिलती है, तीन साल की अगर छूट मिलेगी तो ये जो जनरल वाला बच्चा है जो अट्ठाईस साल का हो चुका है वो भी इस फॉर्म को भर पाएगा, और ओबीसी वाला बच्चा अठारह से इकतीस साल और ये अठारह से तैंतीस साल तक वाले इस फॉर्म को भर पाएंगे। तो इसका मतलब ये है कि जो बच्चे इस एज क्राइटेरिया में अभी हैं तो वो अपने फिजिकल की तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि ये haryana है, ठीक है। अचानक से नोटिफिकेशन आएगा और आपको फिजिकल की तैयारी के लिए एक महीने से ज्यादा का टाइम नहीं मिलेगा, ठीक है। तो बहुत जल्दी आपको ये भर्ती देखने को मिलेगी और जैसे ही भर्ती का नोटिस आएगा उसमें फिजिकल डेट मेंशन होगी, आपको पहले रनिंग करनी होगी और उसके भी नंबर होंगे और एक एक नंबर आपको चयन प्रक्रिया से बाहर कर देगा। इसलिए जो भी बच्चे haryana police की तैयारी कर रहे हैं या उम्मीद में हैं, या आप ओवरेज भी हो चुके हैं, अगर एक दो साल आप ऊपर भी हैं जो नॉर्मल ईयर है, तो आपको फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि एज क्राइटेरिया में छूट मिलना, रिलैक्सेशन मिलना यहाँ पे लगभग लगभग तय है दोस्तों। कांस्टेबल में तो डेफिनेटली मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। तो अपने फिजिकल की तैयारी शुरू कर दीजिए। पहले फिजिकल होगा, फिर आपका हाइट चेस्ट वेट होगा और उसके बाद आखिरी में आपका रिटर्न एग्जाम होगा। तो कहीं ना कहीं ये सही भी है कि भैया पहले फिजिकल कर लीजिए, जो फिजिकल में पास होगा रिटर्न दीजिए और मेरिट बना के फाइनल लिस्ट वहां पे तैयार कर दी जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो चार गुणा पांच गुणा का चक्कर यहाँ पे खत्म हो जाएगा कि पहले रिटर्न एग्जाम होगा, फिर चार गुणा को बुलाएंगे रिटर्न एग्जाम में, फिर वो पास करेंगे। अभी सबका फिजिकल हो जाएगा, जो फिजिकल पास करेगा वो रिटर्न एग्जाम पे बैठेगा दोस्तों, ठीक है। तो ये बड़ी अपडेट है कि haryana police कांस्टेबल में अभी आपका पहले क्या होगा, पीएसटी होगा, फिर पीएमटी होगा और सबसे आखिरी में आपका क्या होगा, लिखित परीक्षा आयोजित करवाई जाएगी दोस्तों, ठीक है। तो यहां पे भी ये छोटी छोटी बातें दे रखी है ये योग्यता के बारे में, ठीक है। एचएससी इस तरह चाहता है भर्ती, तो वो यही चाहता है कि भैया पहले आपका ये फिजिकल को निपटा के उसके बाद आपका रिटन एग्जाम लिया जाए, ठीक है। तो इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी है और इसी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट को आप चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें। धन्यवाद, जय हिंद।